90 परसेंट e-commerce business जो है पहले सिक्स मंथ में ही बंद हो जाते हैं बिकॉज ऑफ रिटर्न्स. एंड आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको रिटर्न से होने वाले लॉसेस को कैसे कैलकुलेट करना है। तो वीडियो को सेव कर लीजिए और चलिए देखते हैं। तो हम सपोज करते हैं कि हमें वन मंथ में वन थाउजेंड ऑर्डर रिसीव हुआ है और उसमें से जो कस्टमर रिटर्न जो हमें ऑर्डर रिसीव हुआ है वो हुआ है हंड्रेड। तो हम यहाँ पे रिटर्न का परसेंटेज निकालेंगे तो हमें टेन परसेंट के अराउंड हो रहा है। ये आप अपने पैनल पे चेक कर सकते हैं आपको कितना परसेंट रिसीव हो रहा है। तो हमें यहाँ पे सपोज करें कि टेन परसेंट हमें रिसीव हो रहा है। एंड एक कस्टमर रिटर्न का जो लॉस हम लेके चल रहे हैं वो दो सौ रुपये लेके चल रहे हैं। आप अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं आपका कितना लॉस होता है, जिसमें हमारा forward shipping, reverse shipping, packaging और डैमेज प्लस लॉस का जो चार्जेस है। एंड हम यहाँ पे एक फॉर्मूला अप्लाई करेंगे जो कि मेरा बनाया हुआ है, total returns into losses per order divided by total orders. तो यहाँ पे हमें 100 कस्टमर रिटर्न्स ऑर्डर रिसीव हुए थे, तो यहाँ पे मैं 100 लिख दिया कस्टमर रिटर्न्स में। और यहाँ पे कॉस्ट पर रिटर्न्स लॉस जो हो रहा है हमारा वो 200 के आसपास हो रहा है, तो वो मैंने वहाँ पे लिख दिया। और टोटल ऑर्डर जो हमें रिसीव हुए वो 1000 हुए हैं। तो टोटल हमें बीस हज़ार रुपये लॉसेज हुए सौ कस्टमर रिटर्न्स ऑर्डर पे, तो उसे हम वन थाउजेंड टोटल ऑर्डर से डिवाइड कर देंगे तो हमारा पर ऑर्डर जो कस्टमर रिटर्न्स का जो लॉस है वो बीस रुपया हुआ। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं रिप्लाई कर दूंगा।